राजनीती में पाला बदलते ही नेताओं के सुर्भी बदल जाते हैं। ये बात बीजेपी को टाटा बाय बाय कर सपा जॉइन करने वाले मुकेश वर्मा पर ठीक बैठती है। बीजेपी छोडने के बाद समाजवादी पार्टी ने शिकोह बाद सीट से मुकेश वर्मा को केंडिडेट बनाया है। मुकेश वर्मा लगातार बीजेपी और रसेस पर हमला साध रहे हैं। वर्मा ने इस बार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंतर देव सिंग पर हमला बोला है। वर्मा ने कहा कि स्वतंतर देव सिंग बीजेपी और रसेस के रट्टूत होते हैं। वर्मा ने कहा कि वीजपी ने उनके खिलाफ छोटे भाई को उतार कर परिवार में ही लड़ाई करवा दी है क्या रखता है कि अपने हो सुतंदेब भाबू जी अपने हैं उनके पढलों में भी पढला में आई रेक्ट्टुत varistha impossibility 1 और भाजपा जैसा उनको समझा । उन्हें बढ़ा देंगी और यहें वो कांव कर तो हमारे भीच में यहां आए थे ऑला के टिक्ट दे रहे थे कि आप लोग भागों मती हम टिकट देंगे उनके पास हमारे सामने का कोई प्रत्यासी नहीं था इसलिए उन्होंने भाई Разवा कर लोगों को बिलकुल गज करना जिस तरह से Constitution को ये डाइलूट कर रहे है टेक्निकल तरीके से सत्तर हजार नोकरियां जो निकली थी टीचरों की उन्होंने इसमें टेक्निकल तरीके से एक particular community के जो 2-3-4% लोग है उनको ही उन्होंने नोकरी देने का काम किया और मैं बताना चाहता हूँ शिकोहबाद सीट पर सपा के टिकेट पर चुनाव लड़ रहे मुकेश वर्मा बीजेपी से खासे नाराज थे उन्होंने चुनाव से एन पहले बीजेपी को जटका देते हुए समाजवादी पार्टी की साइकिल पर सवार होना मुनासिब समझा है खेर अब चुनावी नतीजे ही बताएंगे कि मुकेश वर्मा का तीर निशाने पर लगा है या नहीं पंजाब केसरी टीवी के लिए फिरोजाबाद से अर्शद अली की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद